Hello students, आज के लिक्षरों में हम इस चाप्टर की back exercise के fourth question को solve करेंगे दोस्तों, इसके अंदर अब से पूछा गया है कि why do you think Kisa Gautmi understood this only the second time? In what way did the Buddha change her understanding? कि दोस्तों, Kisa Gautmi को ये death जो common है, ये वली बात second time में ही क्यों समझाई? दोस्तों, ऐसा इसलिए है, क्योंकि first time में तो Kisa Gautmi death पर focus नहीं कर रही थी, वो ये accept ही नहीं कर रही थी, कि उसके son की death हो गई है वो तो सिर्फ लोग उसे medicine मांग रही थी, कि वो किसी तरीके से अपने बच्चे को ठीक कर सके पर second time में ही दोस्तों, उसने death का जो भी phenomenon होता है, जो भी nature है, उसको realize किया Second time में ही किसा Gautmi को पता चला, कि हर घर में किसी close one की death अलड़ी हो चुकी है ये तो life का एक हिस्सा है, जिसको अलग नहीं किया जा सकता है और यही realization है दोस्तों, जिसकी वज़ो से किसा Gautmi का perspective change हुआ तो हम कह सकते हैं कि बुद्धा ने बहुत ही असानी से किसा Gautmi को जो वो चाते थे, वो समझा दिया दोस्तों, main understanding यही है कि जो death है, वो एक common चीज है, हमें selfish नहीं होना चाहिए, बलकि इसको accept करके life में आगे बढ़ना चाहिए इसका written solution available है, उसको जुरूब जिब कीज़ेगा, आपको पता लग जाएगा कि examination में इस type के question के answer को कैसे present किया जा सकता है तो चलगे, मिलते हैं अगले lecture में, जिसके अंदर इतनी असानी से इसी chapter की back exercise के 5th याने की last question को हम solve करने बाले हैं See you in the next lecture Students, I'm sure आपको ये video बहुत पसंद आया होगा तो इसी तरह से interesting तरीके से, अगर आप सारे concepts, theories, different chapters समझना चाहते हैं तो download कर ये P.U.Stack App क्योंकि इस आप पर आपको बहुत कुछ मिलेगा Sample Papers हो, Tip Videos हो, different lectures, back exercise solutions, बहुत कुछ So what are you waiting for? Download P.U.Stack App